समाधान समाधान समाधान।
भगवान से आप घंटों बात किया करते थे शुरुआत में। लोगों के मन में एक बात रहती है कि हम तो भगवान से बात करते हैं, लेकिन भगवान हमसे बात नहीं करते। कैसे इस बात को हम समझें?
कुछ बातें हैं इसके पीछे। एक तो बहुत गहरा उनसे हमारा नाता जुड़े, केवल भक्त और भगवान के नाते से सदा ही आनंद नहीं आएगा।
हम्म, हम्म।
वो हमारा है, परम पिता है, परम शिक्षक है, परम सदगुरु है, हमारा खुदा दोस्त है, हमारा प्रियतम है, हम उसको अपना बच्चा बना सकते हैं, वो हमारी माँ भी है। तो एक कोई भी एक गहरा नाता उससे जुड़े। मैं जब माताओं को अपने छोटे बच्चों से बात करते देखता हूँ, बच्चे छोटे हैं दो साल के, वो कुछ बोल नहीं रहे, लेकिन माँ उससे बात कर रही है, प्यार कर रही है, और बिल्कुल ऐसी बात हो रही जैसे वो उनकी समझ रहा है, वो उनकी समझ रही है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो देखिए वन साइडेड तो नहीं होता, एक दूसरे की भावनाओं को और भाषा को वाइब्रेशंस के माध्यम से समझा जा रहा है।
हम्म।
तो एक तो परमात्मा से गहरा बहुत लवफुल नाता जोड़ने की जरूरत है, जिसमें हमें वो बिल्कुल अपना लगे, हमें ये हो जाए कि हमें कुछ भी कहना है तो उसे कहना है। जैसे हम यहाँ जिससे हमारा गहरा नाता हो तो कोई बात होगी फटाफट उसे फ़ोन करेंगे, हमारा भी उससे बहुत गहरा नाता हो जाए। दूसरी बातें हमेशा जब खुले दिल की होंगी वो तब जब दो जो बात कर रहे हैं उनमें समानता हो। एक प्राइम मिनिस्टर हो, दूसरा उसका ड्राइवर या कोई और ड्राइवर, दोनों की बात बहुत खुली नहीं हो सकती। काम की बात करेंगे वो अलग चीज़ है कि प्राइम मिनिस्टर ड्राइवर को कहो भाई इधर ले चलना, वहाँ चलना, रोकना, लेकिन जो असली बात है जिससे दिल गदगद हो जाए, जिससे मन आनंद विभोर हो जाए, वो समानता में होती है।
हम्म। लेकिन यहाँ तो समानता है नहीं ना भ्राता जी, वो तो इतने ऊंचे और हम कहाँ नीच पापी कपटी सदियों से कहते आए हैं।
हाँ। हाँ, इस समय इसको हमें ठीक करना होता है।
हम्म।
तीसरी बात लेकर फिर मैं इस पर आऊँगा। तीसरी जो बहुत गुह्य बात है, एक बहुत सुंदर स्लोगन उनके द्वारा ही दिया गया कि जब तुम संपूर्ण वाइसलेस बनते हो, संपूर्ण निर्विकारी, मन में कोई दबाव नहीं, कोई मन के ऊपर लेयर नहीं, कोई मैल चढ़ा हुआ नहीं, कोई दुर्भावनाएं नहीं, कोई काम क्रोध अहंकार नहीं, तब तुम मुझसे वायरलेस की तरह बात कर सकते हो।
हम्म, हम्म। हम्म।
आजकल तो फ़ोन भी वायरलेस ही हैं, बीच में कोई वायर तो है नहीं, लेकिन तब वायरलेस होते थे मिलिट्री के पास, पुलिस के पास, अब भी होते हैं।
जी।
उस तरह तुम बात कर सकते हो, मुझे यानी सीधी बात हो सकती है। तो हमारी बात उनसे हो, उनका रिस्पॉन्स हमें मिले और वो बात बड़ी आनंदकारी हो, इसके लिए आवश्यकता होती है बहुत बड़ी निर्विकारी स्थिति की। यही समान स्थिति है। भगवान भी संपूर्ण निर्विकारी है और हम भी निर्विकारी बन जाते हैं, तो एक समानता प्रारंभ हो जाती है। ठीक है, उसके बिल्कुल जैसे बनना वो अंतिम बात है, बहुत लंबी साधना है उसके लिए करनी है, लेकिन उसकी एक शुरुआत हम निर्विकारी जीवन अपनाकर कर लेते हैं। और चौथी बात है, उसके उत्तर को ग्रहण करना है तो हमारी बुद्धि व्यर्थ से बिल्कुल मुक्त हो, यानी क्लीन हो। अर्थात यूँ कहें जैसे आजकल हम किसी को टेलीफोन मिला रहे हों, न लग रहा हो तो आ जाता है ना, एंगेज है भाई, बिजी है टेलीफोन।
हुँ, हुँ। जी।
हम भी अपनी बुद्धि को यदि बिजी रखते हैं और बातों में, तो उसकी बातें हमारे पास आती नहीं हैं। तो मेरे पास पहले से ये बहुत अच्छा था कि पवित्रता की स्थिति बहुत सुंदर थी इस जीवन में, बचपन से ही मुझे इम्प्योरिटी भाती नहीं थी, वो संसार की विषय वासनाओं की बातों में मेरी कोई रुचि नहीं थी।
हुँ, हुँ।
मैंने जीवन में कोई फिल्म भी नहीं देखी थी, कोई बुरी पुस्तक भी नहीं पढ़ी, ये जो पत्र पत्रिकाएँ तब भी बहुत होती थी, मैं उनकी तरफ देखता ही नहीं था। लड़के अगर गंदी बातें कर रहे तो वो मेरा नाता ही नहीं होता था वहाँ से।
फ़िल्म भी आपने नहीं देखी एक भी?
मैं इन सब से पूरी तरह अपने को मुक्त रखा था। तो इसलिए परमात्मा से खिंचाव बहुत ज़्यादा हुआ, उसके प्रति प्यार बहुत बढ़ा। प्यार बढ़ने का एक और कारण था कि हम उसके कार्य में लग गए, हम समर्पित हो गए, तो उसके कार्य में लगने से उसकी ओर से प्यार की गुड फीलिंग आने लगी, उसकी ओर से मदद की फीलिंग होने लगी, और ऐसा लगने लगा कि जो कुछ वो हमसे कराना चाहता है उसके लिए शक्तियां और योग्यताएं भी वो दे रहा है। तो जैसे उसको हमारी ज़रूरत है, वो अपने महान कार्य कराने के लिए उसने हमें चुना है और हमें योग्यता भी दे रहा है। उसमें मेरा सबसे सुंदर और प्रथम जो अनुभव था वो 69 अप्रैल का है, जिसमें मुझे उनसे योगी भव का वरदान मिला।